Doubtnut पर होगा अब आपके सारे फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स डाउट्स का सफाया। बस अपने फोन से क्वेश्चन की फोटो खींचो, क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। डाउनलोड कीजिए Doubtnut ऐप अभी या फिर व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।
इस क्वेश्चन में अपने को दो tuning forks दे रखे हैं और उन दोनों से प्रोड्यूस होने वाले progressive WAVES के इक्वेशन दे रखे हैं y one equal to four sine five hundred pi t और y two equal to two sine five hundred and six pi t. ऐसा कहा गया है कि ये दोनों tuning forks को एक किसी आदमी के कान के पास रख दिया गया है, तो उसके बारे में पूछा गया है कि वो किस तरह से साउंड हेयर करेगा। तो अपन जैसे स्पीड ऑफ साउंड जो पहले वाले का जो फ्रीक्वेंसी है वो 250 हर्ट्स है और दूसरे वाले का फ्रीक्वेंसी 253 हर्ट्स है, क्योंकि यहाँ पे ओमेगा दे रखा है, ये 2 pi into frequency equal to omega होता है, ओमेगा अपने को दे रखा है 500, तो 500 equal to 2 pi, 500 pi equal to 2 pi into frequency, pi pi cancel हो गया, एफ हो गया अपना 250। तो यहीं से अपने को फ्रीक्वेंसी आ गया 250 हर्ट्स पहले के केस में, और उसी तरह से 253 हर्ट्स आ जाएगा इस दूसरे वाले के केस में। तो अपना जो बीट फ्रीक्वेंसी आ गया आया V one minus V two mod, वो आ गया 3, तो 3 बीट पर सेकेंड उसे सुनाई देगा। अब अपन, अब अगर अपन इंटेंसिटी, इंटेंसिटी रेशियो के बारे में देखें तो मैक्सिमम इंटेंसिटी होगा वो A one plus A two का होल स्क्वायर होगा और के प्रोपोर्शनल होगा, और मिनिमम इंटेंसिटी अपना A one minus A two whole square के प्रोपोर्शनल होगा। उन दोनों का रेशियो कुछ इस तरह का हो जाएगा। और इसे अपन लिख सकते हैं ए वन का एम्पलीट्यूड है 4 और ए टू का एम्पलीट्यूड है 2, तो 4 प्लस 2 का whole square divided by 4 minus 2 का होल स्क्वायर, ये अपना आ गया थर्टी सिक्स बाई फोर, तो ये अपना 9 आंसर आ गया। तो अगर अपन ऑप्शंस देखें तो अपना ऑप्शन बी जो होगा वो करेक्ट हो जाएगा, 3 beat per second with intensity, intensity ratio between maxima and minima equal to 9। तो यही अपना आंसर हो गया।